नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है। दोस्तों, आजकल लोग बहुत बुरी नजर का शिकार होते हैं। बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि किसी भी शुभ कार्य में काले कपड़े नहीं पहनने चाहिए, क्योंकि काले कपड़े से चारों ओर नकारात्मकता फैल जाती है। लेकिन जैसे ही बुरी नजर का ख्याल मन में आता है तो हमें सिर्फ काले रंग का ही ध्यान आता है। अक्सर बुरी नजर से बचने के लिए काली रंग की चीजों का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे काला टीका, काला धागा या फिर काला तिल। छोटे हो या बड़े, हर किसी को बुरी नजर से बचने के लिए उन्हें काला धागा बांधा जाता है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं कि किस प्रकार और शरीर का कौन सा अंग है जहां काला धागा बांधने से आप बुरी नजर से हमेशा बचे रहते हैं। काला धागा बांधने के पीछे वैज्ञानिक कारण भी है। मनुष्य का शरीर पांच तत्वों से बना है, यानी पृथ्वी, वायु, जल, अग्नि और आकाश से मिलकर बना है। इनसे मिलने वाली ऊर्जा हमारे शरीर का संचालन करती है। इनसे मिलने वाली ऊर्जा से ही हम सभी सुविधाओं को प्राप्त करते हैं। जब किसी इंसान की बुरी नजर हमें लगती है, तब इन पंच तत्वों से मिलने वाली सकारात्मक ऊर्जा हम तक नहीं पहुंच पाती है, इसलिए गले में काला धागा बांधा जाता है। दोस्तों, काला धागा न सिर्फ बुरी नजर से बचाता है, बल्कि धन प्राप्ति में आने वाले संकटों का भी नाश करता है। इसके लिए आप किसी भी दिन बाजार से काला रेशमी या सूती धागा ले आइए और मंगलवार या शनिवार के दिन हनुमान जी के मंदिर ले जाएं। इस धागे में नौ छोटी छोटी गांठ और हनुमान जी के पैरों का सिंदूर लगा ले। इसके बाद धागे को घर के मुख्य दरवाजे पर बांध दे या फिर अपने घर की तिजोरी पर बांधे। इससे आप पर माता लक्ष्मी की कृपा बरसने लगेगी। साथ ही आपके किसी भी प्रकार के कामों में रुकावट नहीं आएगी। अगर घर में क्लेश, अकारण ही झगड़े और मनमुटाव हो रहा है तो भी आप यह उपाय कर सकते हैं। गर्भवती महिला को अक्सर जल्दी नजर लग जाती है। कई बार उसके आने वाले बच्चे पर भी इसका प्रभाव या बुरी नजर पड़ सकती है। ऐसे में काले धागे को गर्भवती महिला के सर के ऊपर से तीन बार घुमा लीजिए। उसके बाद ये धागा पीपल के पेड़ या फिर बहती हुई शुद्ध जलधारा में विसर्जित करें। इससे आप पर पड़ने वाली बुरी नजर से बचे रहेंगे। बुरी नजर से बचने के लिए शनिवार के दिन आप शनिदेव के मंदिर काला धागा ले जाए और उस पर थोड़ा सा सिंदूर लगाकर नौ बार शनि मंत्र का जप करें। इसके बाद अपने बाजूबंद पर बांध ले। इससे आप किसी भी प्रकार की बुरी नजर से बचे रहेंगे। तो दोस्तों, क्या आपको भी बुरी नजर का सामना करना पड़ा है? यह हमें कमेंट करके अवश्य बताएं। वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। धन्यवाद।